तो चलो देखो, ये मैंने क्या बनाया, एक सेल मेम्ब्रेन बनाया। एक सेल है, उसका सेल मेम्ब्रेन मैंने रिप्रेजेंट कर दिया है। अंदर में ये क्या है, ये साइटोप्लाज्म है, तुमको पता है कि साइटोप्लाज्म है, और ये पूरा का पूरा क्या है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ठीक है। और अब मैं दिखाने जा रहा हूँ इसमें क्या, ट्रांसपोर्ट डिफरेंट टाइप का जो हमने पढ़ा है, बस उसी को डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन से दिखाना है। तो पहले मैंने लिखा पैसिव ट्रांसपोर्ट। पैसिव ट्रांसपोर्ट दो प्रकार का होता है, simple diffusion and then faci facilitated, facilitated diffusion. अब यहाँ पे हम डेफिनेशन वगैरह नहीं लिखने वाले हैं, केवल एग्जाम्पल लिख लेंगे, इतना ही काफी है, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्या, सिंपल डिफ्यूजन हो गया। सिंपल डिफ्यूजन के कुछ एग्जाम्पल देख लेंगे, कैसे क्या होता है सब बात हम आपको बताए हैं, तब हम जाकर एग्जाम्पल लिखने जा रहे हैं, ठीक है। अब देखिए सिंपल डिफ्यूजन में आपने क्या बोला था कि कोई भी सब्सटेंस हो जो अपने हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जा रहा हो, दैट मीन्स कि उसका यहाँ पे हायर कंसंट्रेशन होगा, मान लो कोई भी मॉलिक्यूल होगा, वो हो सकता है कोई भी, और वो अप, उसका उस पर्टिकुलर मॉलिक्यूल का कंसंट्रेशन साइटोप्लाज्म में भी है, ऐसा नहीं है कि नहीं है, लेकिन यहाँ कम है। देख लो मैंने यहाँ चार पांच गोले बनाए, यहाँ पे लगभग बीस पच्चीस गोले बना दिए, मतलब यहाँ पे क्या है, हाई कंसंट्रेशन है, हाई कंसंट्रेशन है, और यहाँ पे क्या है, लो कंसंट्रेशन है, लो कंसंट्रेशन है। और ये जो मूवमेंट आप देख रहे हो, ये जो मूवमेंट आप देख रहे हो सब्सटेंस का, किधर से किधर, ये देखो मेरे पास यहाँ पे बीच में जगह नहीं बच्चा, रुको मैं बना लेता हूँ बीच में जगह। हाँ, ये जो आप मूवमेंट देख रहे हो सब्सटेंस का, कहाँ, higher to lower, this one, this one is simple diffusion. ये सिंपली, इसको सिंपल डिफ्यूजन क्यों बोला है मैंने, ये सिंपली फॉस्फोलिपिड लेयर थी यहाँ पे, देखो ये फॉस्फोलिपिड लेयर थी यहाँ पे, उसके बगल से जो गैप था वहां से निकल लिया, फॉस्फोलिपिड के लेयर के गैप के बगल से निकल लिया, यहाँ पे भी फॉस्फोलिपिड हुआ करती थी, तो फॉस्फोलिपिड के गैप से अगर निकल गया कोई भी चीज हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन, तो ये सिंपल डिफ्यूजन है। ऐसा करने वाले कौन कौन थे, चलिए कुछ एग्जाम्पल ले लें जल्दी से, जल्दी बताइए जल्दी से कौन कौन थे इसके एग्जाम्पल। एक तो जल्दी बोलो एग्जाम्पल, पहला एग्जाम्पल,
Small size H2O.
पहला एग्जाम्पल ले लेते हैं क्या, non polar molecule, non polar gas, कुछ गैस ले लेते हैं जैसे कि O2 और CO2 खूब आते जाते हैं इससे। आपका सेल O2 CO2 तो ऐसे ही एक्सचेंज करता है ना, नॉन पोलर होता है ये। O2 CO2 पता है नॉन पोलर गैस है, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आप पढ़ोगे, इसमें किसी प्रकार का पोलैरिटी नहीं होता। इसके अलावा अनचार्ज्ड पार्टिकल, अनचार्ज्ड सोल्यूट, आप केमिस्ट्री में ऐसे कई सारे सोल्यूट पढ़ते होगे जो अनचार्ज्ड होता है। इसके अलावा और आ जाओ, और आ जाओ, जो बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल है, small polar molecule, small पोलर स्मॉल पोलर मॉलिक्यूल इसमें कौन कौन आ जाएँगे? स्मॉल पोलर मॉलिक्यूल में पानी आ जाएँगे क्या? यस दारू आ जाएँगे?
Yes sir small size.
दारू दारू इथेनॉल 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 का भी छोटा पोलर मॉलिक्यूल है ये। ये भी आ सकता है इसमें से। बेंजीन आ जाएँगे? बेंजीन नॉन पोलर मॉलिक्यूल में आ जाएँगे वो। ये तो नॉन पोलर गैसेस बोला ना मैंने। ऐसे ही एक और लिख लेता हूँ मैं क्या यहाँ पे सबसे ऊपर में लिख लेता हूँ क्या? नॉन पोलर मॉलिक्यूल वो तो गैसेस है ये नॉन पोलर सॉल्वेंट भी बोल सकते हो तुम non polar molecule non polar molecule बोलो। अब वो अगर सॉल्वेंट हुआ तो तुम उसको अगर वाटर हुआ स्पेसिफिकली तो तुम उसको सिंपल डिफ्यूजन बोल के बजाय ऑस्मोसिस बोल सकते हो सब मैंने सिखाया है तुमको। ऐसे बेंजीन इसमें। बोलो बेंजीन आ सकता है कि नहीं आ सकता? बेंजीन नॉन पोलर होता है, पता है? ओवरऑल पोलैरिटी बेंजीन पर नहीं होती है। तो ये सारे जो मैंने एग्जांपल लिखे ना डायरेक्टली आपको एग्ज़ाम में पूछे जाएँगे, कल वाइवा में भी पूछे जाएँगे। कोई भी अनचार्ज सॉल्यूट ले लो, कोई भी, ऐसा बहुत सारा अनचार्ज सॉल्यूट होता है केमिस्ट्री में पढ़ते हो। अगर वो अपने हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ़ आ रहा है सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करके तो किसका एग्जांपल होगा? सिंपल डिफ्यूजन का एग्जांपल होगा। बोलो शिवानंद सिंपल डिफ्यूजन का एग्जांपल समझ में आ गया?
Yes sir.
चलो फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन इसमें एक ही एग्जांपल ले लेते हैं। पहले उसके लिए आपको वो तो बनाना पड़ेगा ना, क्या? बताओ जी, क्या बनाना पड़ेगा उसके लिए?
Intrinsic protein.
हाँ इंट्रेंसिक प्रोटीन का बना हुआ कैरियर दिखाना पड़ेगा यहाँ पे। तो मैं इस कलर से कैरियर दिखा देता हूँ। ये मान लो ग्लूट फोर है, मैं ग्लूट फोर को ही दिखा रहा हूँ, ठीक है? ये ग्लूट फोर है। अच्छा ग्लूट फोर में पिछली क्लास में क्या है ना, ये क्यों हर साल वाइवा में गलत बोल रहा था, मैंने ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर लिखने की कोशिश की है, ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर, ठीक है? ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर ग्लूट फोर का मतलब होता है, ग्लूट फोर है मान लो, ये क्या है? ग्लूट फोर है। इसका फुल फॉर्म होता है ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर। अब पता नहीं कल मैं जल्दी में क्या लिख दिया हूँ यहाँ पे, मुझे नहीं पता, बच्चे कहने के कुल गलत लिख दिया है मैंने, क्या लिखा है? ग्लूक्टोज, नहीं नहीं ये गलत लिख दिया, ग्लूकोज नहीं ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर है, वो फ्लो फ्लो में मैंने गलत लिख दिया होगा, ये क्या है? ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर है, ठीक है। तो अब मान लो कोई ग्लूकोज है, हाँ बोले तो ग्लूकोज, वो मुझे पता है, लेकिन लिख दिया है मैंने गलत, ठीक है, वो फ्लो फ्लो में।
लेकिन बोले थे ग्लूकोज ही सर।
तो मान लो कोई ग्लूकोज है, है? तो ये एक लार्ज पोलर मॉलिक्यूल है, तो उसको जाना है, लेकिन वो जाएगा कहाँ? हाई टू लो कंसंट्रेशन ही, रिमेंबर हाई टू लो ही जाएगा। मान लो ये ग्लूकोज है यहाँ पे, उसका यहाँ पे बहुत ज्यादा कंसंट्रेशन है, ठीक है, हाई कंसंट्रेशन मैं यहाँ दिखा रहा हूँ, हाई कंसंट्रेशन, और हाई कंसंट्रेशन से यहाँ पे भी ग्लूकोज ऐसा नहीं कि नहीं है, लो कंसंट्रेशन है यहाँ पे, तो हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ अगर कोई भी चीज जाता है, ये देखो, अगर कोई भी चीज जाता है और वो स्मॉल पोलर मॉलिक्यूल नहीं लार्ज पोलर मॉलिक्यूल है, तो वो फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन का एग्जांपल है। बोलो ये पैसिव ट्रांसपोर्ट का दोनों एग्जांपल समझ में आ जाएगा इस डायग्राम के थ्रू, यस और नो?
अरे बोलो।
Yes sir.
अब देखो, अब मैं इसी डायग्राम में दिखाने जा रहा हूँ आपको एक्टिव ट्रांसपोर्ट भी। तो इसका मतलब ये नहीं कि एक ही सेल मेम्ब्रेन के थ्रू सब कुछ हो रहा है, होता भी है नहीं भी होता है, ठीक है। लेकिन मैं क्या कर रहा हूँ, इसी डायग्राम में दिखाने जा रहा हूँ आपको एक्टिव ट्रांसपोर्ट। रिप्रेजेंटेशन है ना यार, मैं डायग्राम का नाम ही ऐसा दूँगा कि डायग्राम कॉन्ट्राडिक्ट नहीं होगा। मैं दिखाने क्या जा रहा हूँ, एक्टिव ट्रांसपोर्ट, एक्टिव ट्रांसपोर्ट, ठीक है। और एक्टिव ट्रांसपोर्ट आप जानते ही हो कि एक्टिव ट्रांसपोर्ट जो है हाँ, low to high concentration move करता है सब्सटेंस। तो लो मैं यहाँ पे इस कलर से दिखा दूँ, ये यहाँ पे ऑलरेडी कंसंट्रेशन लो है, ठीक है। यहाँ पे इस कलर से लेता हूँ यार, किस कलर से लूँ मैं, किस कलर से लूँ, इस कलर से लूँ, इस वाले ग्रीन से, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑलरेडी सब्सटेंस का कंसंट्रेशन कम है और यहाँ पे ऑलरेडी सब्सटेंस का कंसंट्रेशन हाई है। कोई भी सब्सटेंस मैंने उस कलर से यहाँ पे दिखाया कि वो हाई कंसंट्रेशन का है, ठीक है, और यहाँ पे लो कंसंट्रेशन है, कोई भी सब्सटेंस ऐसा। अगर वो इस सेल मेम्ब्रेन में लगे हुए कोई भी कैरियर प्रोटीन के माध्यम से, कोई भी कैरियर प्रोटीन के माध्यम से, मान लो कि यहाँ पे कोई भी कैरियर प्रोटीन है, सपोज that कि this one is carrier protein, this one is कोई एक कैरियर प्रोटीन है, ठीक है, suppose that this one is carrier protein, sorry pump, pump, sorry this one is pump, this one is pump. तो ये क्या है, पंप है, ये क्या पंप है, ठीक है, ये क्या पंप है। तो इस पंप के माध्यम से, इस पंप के माध्यम से मैं क्या कर रहा हूं, इस लो कंसंट्रेशन सब्सटेंस का यहां से यहां मूवमेंट दिखा रहा हूं। तो यही मूवमेंट क्या एक्टिव ट्रांसपोर्ट है। ज्यादा एग्जाम्पल लिखने की कोई जरूरत नहीं है, आप यहाँ पे सीधा लिख दो कि by N A plus K plus pump, बस डायरेक्ट पंप का एग्जाम्पल लिख दो ना, काम खत्म है। और क्या एग्जाम्पल लिख दोगे, कैल्शियम प्लस टू पंप, बस इतना काफी है, बाकी लोग आप समझ जाओगे। पंप बहुत सारे आते हैं, आगे आते रहेंगे और आप पढ़ते रहोगे। तो ये क्या है, अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट है, ठीक है। ऐसे बहुत सारे पंप होते हैं, आपको अलग अलग, जैसे कि कुछ बच्चे वहां पे भी देखे होंगे, वहां पे भी अगेंस्ट द कंसंट्रेशन जा रहा था। कुछ कैरियर, देखो ये पंप जो है ना, पंप को कई जगह कैरियर भी कहते हैं। देखो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, कई जगह पंप ही हो ये जरूरी नहीं है, कैरियर प्रोटीन भी होता है कई जगह, या तो पंप या तो कैरियर प्रोटीन। लेकिन एक्टिव ट्रांसपोर्ट के केस में मेजोरिटी तौर पर उसको क्या बोला जाता है, पंप, जो एटीपी का एनर्जी यूज करके सब्सटेंस का मूवमेंट कराता है। अदरवाइज कई जगह कैरियर प्रोटीन भी ऐसे होते हैं जिसमें टनल नहीं होता है और वो कैरियर प्रोटीन भी करा देते हैं एक्टिव ट्रांसपोर्ट। ये बात मैं अभी नोट डला के लिख दूंगा। जैसे कि इलेक्ट्रॉन कैरियर होते हैं, कुछ इलेक्ट्रॉन कैरियर और हाइड्रोजन मतलब प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन दोनों को कैरी करते हैं। वो इलेक्ट्रॉन के एनर्जी को यूटिलाइज करके प्रोटॉन का मूवमेंट कराते हैं अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, और वो भी एक्टिव ट्रांसपोर्ट होता है। ये बात मैं आपको प्लांट फिजियोलॉजी में भी रियलाइज कराऊंगा। तो मैं नोट डला के भी लिख दूंगा कि in most of the cases active transport uses pump, while in some cases carrier transport also, carrier protein also show active transport. तो यहाँ पे आप नोट डाल के लिख लीजिए। ये डायग्राम सभी को समझ में आ गया?
हाथ खड़ा कीजिए। ये डायग्राम सभी को समझ में आ गया? शिवानंद, कोई दिक्कत है? हाँ आ गया। चलो, अब नोट डाल, स्क्रीनशॉट तो इसका जल्दी से। वन टू थ्री क्लिक अब नोट डाल के यहाँ पे क्या लिख लो? नोट नोट डाल के लिख लो। Active transport active transport mostly occurs by pump by pump but in some cases in some cases active transport also occurs through carrier occurs through carrier protein. ठीक है? लाइक फॉर एग्जांपल ऐसे लिख दो। फॉर एग्जांपल फॉर एग्जांपल क्या लिखोगे आप? क्या लिखोगे? यूबीक्विनॉन हाँ। Ubiquin ubiquinone ubiquinone in mitochondrial ETS and plastos plastoquinone PQ in chloroplast ETS क्या होता है ईटीएस ये सब बात अभी मत पूछो प्लांट फिजियोलॉजी में डिटेल में पढ़ाएँगे।
Plastoquinone.
यूबीक्विनॉन एक प्रकार का मोबाइल हाइड्रोजन कैरियर है माइटोकॉन्ड्रियल ईटीएस में पाया जाता है, अभी बस इतना याद रख लो। प्लास्टोक्विनोन भी एक प्रकार का मोबाइल हाइड्रोजन कैरियर है, लेकिन क्लोरोप्लास्ट ईटीएस में पाया जाता है, अभी बस इतना याद रख लो। बाकी ये होते कैरियर हैं या पंप नहीं है, ये कोई कंफर्मेशनल चेंज नहीं करते, ये फ्लिप फ्लॉप मूवमेंट शो करते हैं इवेंट और ये है आपका ऐसे कैरियर जो एक्टिव ट्रांसपोर्ट कराते हैं, किसका? पंप का। तो ये ubiquinone and plastoquinone mitochondrial ETS perform active transport of active transport of H plus ion H plus ion बस इतना लिख लीजिए। अब स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। तो आपको समझ में आ गया होगा एक्टिव ट्रांसपोर्ट जो होता है, वो एक्टिव ट्रांसपोर्ट मोस्टली पंप के थ्रू होता है, लेकिन कुछ केसेस में पंप नहीं कैरियर प्रोटीन भी कर देते हैं क्या एक्टिव ट्रांसपोर्ट जैसे यूबीक्विनॉन एक इलेक्ट्रॉन कैरियर है मोबाइल हाइड्रोजन कैरियर है कैरियर सीधे समझे कि वो कैरियर है, अभी बस इतना याद रखिए। प्लास्टोक्विनॉन वो भी कैरियर है, और वो क्या कराता है एच प्लस आयन का against the concentration gradient active transport करा देता है। तो बोलो, इतना बात याद रह जाएगा शिवानंद?
शिवानंद?
Yes sir.
तो यहाँ तक ट्रांसपोर्ट हमारा खत्म होता है। अब बात आती है क्या, लाइट चली गई, रुकिए रुकिए, मैं इसको ये करता हूँ, नहीं तो ये बीच में रुक जाएगा ये मेरा वाईफाई। नए मीटिंग में मिलते हैं, नए मीटिंग में, ये मीटिंग खत्म हो जाएगा तुरंत।